Subscribe to our YouTube channel and press the bell icon to get the latest updates.
नमस्कार, मेरा नाम पिंटू सिंह यादव है और आप देखना शुरू कर चुके हैं NewsLIVE. दोस्तों, जिस तरीके से तमाम राज्यों के विधानसभा चुनाव हुए तो मध्य प्रदेश का एक नया सीएम मिल चुका है और शिवराज का राज जो है वो सत्रह साल का खत्म हो चुका है और नए सीएम के तौर पर अनजाना चेहरा Mohan Yadav को मुख्यमंत्री बनाया गया है, जिसके बाद तमाम तरीके की बातें हो लगी है। कुछ लोगों का ओबीसी वोटरों को साधने की बात कही जा रही है, तो वहीं उत्तर प्रदेश के सुप्रीमो रहे सुप्रीमो समाजवादी पार्टी के और मुख्यमंत्री रहे Akhilesh Yadav के लिए भी बड़ी चिंता के विषय बन गया है। और पूरी चर्चा क्या है, किस तरीके से Akhilesh Yadav भी चक्रव्यूह में फंस गए हैं, उसकी पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में बताता हूं। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, मध्य प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी ने Mohan Yadav को राज्य की कमान सौंपने का फैसला किया है। बीजेपी ने मध्य प्रदेश में सीएम पद के लिए Mohan Yadav का नाम ऐलान कर दिया है। Mohan Yadav अब मध्य प्रदेश के अगले मुख्यमंत्री होंगे। वहीं मध्य प्रदेश में Mohan Yadav के सीएम मनोनीत होने की खबरों से उत्तर प्रदेश की राजनीतिक गलियारों में हलचल तेज है। लोकसभा चुनाव दो हज़ार चौबीस को देखते हुए बीजेपी का यह चक्रव्यूह यूपी के समीकरण बिगाड़ सकता है। इसका सबसे अधिक असर समाजवादी पार्टी के मुखिया Akhilesh Yadav पर भी पड़ सकता है, क्योंकि Mohan Yadav भी यादव समाज से आते हैं और इधर यूपी में यादव वोट बैंक सपा का खास माना जाता है। इससे साफ है कि यूपी में Akhilesh Yadav की टेंशन बढ़ सकती है। उत्तर प्रदेश में करीब दस से बारह फीसदी वोटर्स यादव समुदाय के हैं और सपा का कोर वोटर माना जाता है। हालांकि बीजेपी ने लोकसभा चुनाव को देखते हुए ऐसा चक्रव्यूह रचा है जो सपा के लिए मुसीबत खड़ी कर सकती है। बीजेपी ने मध्य प्रदेश में Mohan Yadav को सीएम बनाकर यूपी का भी जातिगत समीकरण साधने की कोशिश है। बीजेपी का फोकस इस बार यादव समाज पर भी रहेगा और इसके लिए वो पूर्वांचल में भी तैयारी कर रही है। लोकसभा चुनाव दो हज़ार उन्नीस में सपा ने पांच सीटों पर जीत दर्ज की थी, जिसमें दो सीट आजमगढ़ और रामपुर में हुए आज उपचुनाव में बीजेपी ने जीत दर्ज कर ली थी। माना जा रहा है कि बीजेपी लोकसभा चुनाव को देखते हुए यूपी, बिहार और हरियाणा के यादव वोटर्स को साधने के लिए यह प्लान तैयार किया है। जहां बिहार में यादव वोटर्स की आबादी चौदह पॉइंट छब्बीस प्रतिशत है, तो वहीं हरियाणा की कुल जनसंख्या का दस प्रतिशत यादव वोटर्स हैं और ये बात मानी जा रही है। और उत्तर प्रदेश में जिस तरीके से यादव के वोट बैंक पर लगातार Akhilesh Yadav कूदते नजर आते हैं तो उनको भी बड़ा झटका लग सकता है और चक्रव्यूह में बुरी तरीके से फंसते नजर आ रहे हैं। बाकी आपको क्या लगता है, कितना इंपैक्ट डाल पाएंगे यादव कोर वोटर्स पे Mohan Yadav? कमेंट बॉक्स में बताइए। धन्यवाद।